नमस्कार, News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अवंतिका श्रीवास्तव। मध्य प्रदेश में चुनाव खत्म होते चुनावी दंगल के दिग्गजों में अब चैन की सांस लेने का समय है। भागदौड़ और आपाधापी से हटकर अब वो दिन कैसे बिता रहे हैं, इस खास पेशकश में उसी पर आज नजर रहेगी। वोटिंग के बाद Mandsaur में बीजेपी विधायक फुर्सत में नजर आए, खाली समय का इस्तेमाल करते हुए शेविंग करते हुए दिखे हैं। इस दौरान उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा कि 2008, 2013, 2018 में मतदान के अगले दिन शेविंग की है और इस बार भी 2023 में यही योग बन रहा है। ये तस्वीरें आप देखिए, नेताजी शेविंग कराते हुए, और इस बात का जिक्र उनकी तरफ से भी किया गया कि साल 2008 में भी यहीं पर आया था, साल 2013, 2018 के चुनाव के बाद भी इसी प्रकार से शेविंग कराने पहुंचा था। और संयोग की बात यह है कि साल 2023 मतदान के बाद का ये दूसरा दिन और आज भी ग्रूमिंग के लिए यहीं पहुंचा हूं। यशपाल सिंह सिसोदिया को आप देख रहे हैं, सोशल मीडिया पर उनका ये पोस्ट है। तो आप लगातार दे रहे हैं, देख रहे हैं कि किस तरह से मध्य प्रदेश में वोटिंग के बाद नेताजी रिलैक्स मूड में नजर आए हैं। खरगोन में कसरावद के कांग्रेस उम्मीदवार और पूर्व कृषि मंत्री सचिन यादव ने बच्चों के साथ क्रिकेट खेला है। सचिन यादव ने जमकर बॉलिंग की, फिर बैटिंग भी की, चौके छक्के लगाए। मतदान के बाद क्रिकेट खेलने का वीडियो भी उनका काफी वायरल हो रहा है, चर्चित है। ये तस्वीरें आप देखिए, खरगोन की तस्वीरें हैं। क्रिकेट खेलते हुए नेताजी आपको नजर आएंगे, छोटे-छोटे बच्चों के साथ क्रिकेट में अपने हाथ आजमाते हुए। रिलैक्स मूड का अंदाजा आप लगा सकते हैं। बीते दिनों दौरे रहे, प्रचार में पहुंचे, घर घर पहुंचकर वोट मांगे, बहुत व्यस्ततम शेड्यूल। और उसके बाद अब ये कुछ राहत के पल आए हैं। 3 दिसंबर को नतीजे हैं, उससे पहले भी आप ये देखेंगे कि कहीं ना कहीं मन में तो डर रहता ही है, लेकिन इसके बावजूद जो अब राहत की सांस मिली है उसे खुलकर जीने का मौका। पूर्व कृषि मंत्री रह चुके हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर यह वीडियो भी शेयर किया है।
कांग्रेस के कसरावद विधानसभा के प्रत्याशी पूर्व मंत्री सचिन यादव ने अपने जो गृह गांव बोरा वहां पे मतदान किया, पूरे परिवार के साथ मतदान करने पहुंचे। हमारे साथ सचिन यादव जी मौजूद हैं। किस क्या लग रहा है जिस प्रकार से आज मतदान किया आपने और जैसे लोगों में उत्साह देखा जा रहा है मतदान के प्रति, क्या मानते हैं आप?
देखिए, आज संपूर्ण मध्य प्रदेश में सभी मतदाता साथी लोकतंत्र के इस पावन पर्व को मनाने के लिए उत्साहित हैं और सभी साथी अपने घरों से निकल करके मतदान केंद्र में पहुंच रहे हैं और इस 18 साल की निकम्मी और नाकारा सरकार को बदलने का काम अपने मतों के माध्यम से कर रहे हैं। हम सब पूर्ण रूप से आश्वस्त हैं, ना सिर्फ खरगोन जिले में बल्कि संपूर्ण निमाड़ में, पूरे मध्य प्रदेश में आदरणीय कमलनाथ जी के नेतृत्व में कांग्रेस की बहुमत की सरकार बनने जा रही है।
अच्छा, अच्छा। आप देश के सबसे युवा कृषि मंत्री रहे, तो क्या इस बार जैसे पिछले 2018 में कर्ज माफी का मुद्दा चला था, इस बार भी किसानों का कर्ज माफी मुद्दा रहेगा क्या?
निश्चित रूप से हमारे वचन पत्र में हमने ना सिर्फ इस नाकारा और निकम्मी भारतीय जनता पार्टी की सरकार के कारण हमारे जो किसान साथी थे उनका कर्ज माफ़ी नहीं हो पाई थी। आ, सरकार बनने के बाद हम हमारे किसान साथियों का कर्ज माफ़ी करने का काम करेंगे। शामिल
मतलब कर्ज माफी का भी मुद्दा रहेगा। माँ भी पहुंची हैं सचिन यादव जी के साथ, आप किस प्रकार का आशीर्वाद देंगे? जब आप घर से या सचिन भाई वोट डालने निकल रहे थे तो आपने आशीर्वाद दिया तिलक करके, क्या कहना चाहेंगे?
यही दिया है मैंने आशीर्वाद कि पूरे मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार आए और मेरे बच्चे देश की सेवा करें और लोग गरीबों को साथ दें।
अच्छा, पत्नी भी पहुंची है, क्या आ, आ, मतदान किया, क्या लग रहा है आपको?
मुझे पूरा विश्वास है कि कसरावद की जनता अपार स्नेह दे के इनको रिकॉर्ड मतों से जिताएगी।
तो कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि सचिन यादव ने मतदान किया है। उनका कहना है कि इस बार भी जो है कर्ज माफ़ी का मुद्दा सहित किसानों के मुद्दे से का, का, प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनेगी। इस साथ में जो माँ पहुंची है, माँ ने भी आशीर्वाद दिया और धर्मपत्नी का भी जो पूर्व मंत्री सचिन यादव, उनका भी दावा है कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। आशुतोष पुरोहित, News18, खरगोन।
तो आप देख रहे हैं कि विधानसभा चुनाव की भागदौड़ के बाद अब नेताजी को फुर्सत मिली है। भोपाल में मंत्री भारत सिंह कुशवाहा, जिन्होंने News18 से खास बातचीत भी की, बहुत व्यस्तता थी, इस बात का जिक्र कर रहे थे, लेकिन अब थोड़ी सी राहत है, जनता ही उनका परिवार है, इस बात का भी जिक्र किया। उन्होंने जीत का दावा किया तो कांग्रेस अब हार का कारण खोज रही है, इस बात का जिक्र भी उनकी तरफ से रहा।
मध्य प्रदेश में विधानसभा मतगणना के बाद अब ईवीएम में प्रत्याशियों की किस्मत कैद हो गई है। ऐसे में अब प्रत्याशी अपने जो कार्यकर्ता हैं उनसे फीडबैक लेने का काम कर रहे हैं, उनसे लगातार मुलाकात करने का काम कर रहे हैं। हमारे साथ ग्वालियर ग्रामीण से प्रत्याशी और मध्य प्रदेश सरकार के मंत्री भारत सिंह कुशवाहा जी मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। भाई साहब, वैसे तो आप मंत्री हैं, लगातार बिजी रहते थे, लेकिन चुनाव के समय में कुछ ज्यादा ही बिजी रहे होंगे, किस तरह की व्यस्तताएं रही और अब कितना रिलैक्स महसूस कर रहे हैं?
चुनाव में कैंपिंग के कैंपिंग के लिए बहुत कम कम समय मिलता है और उस कैंपिंग के दौरान प्रत्याशी के पास बहुत सारी जिम्मेदारियां रहती हैं, मिलना मिलाना और क्षेत्र में जनसंपर्क करना। तो निश्चित रूप से जो समय कब रहता है तो उसमें कोई टाइम टेबल नहीं रहता है और जब भी समय मिलता है तब लोगों के बीच में जाना पड़ता है, इसलिए व्यस्तता चुनाव में रहती है अधिक। आज चूंकि कल मतदान हो गया है, आज भी सवेरे से ही कार्यकर्ता आ रहे हैं मिलने के लिए, उनसे मिलना जुलना। देखिए, राम काज की ने बिना मुझे कहाँ विश्राम कहते हैं कि नहीं, तो ऐसे ही समाज सेवा में व्यक्ति आता है तो विश्राम की जरूरत नहीं पड़ती है। सबसे बड़ा आराम सुकून मिलता है लोगों से संपर्क और लोगों की सेवा करना।
आ, लेकिन अब आप कार्यकर्ताओं से भी फीडबैक ले रहे होंगे पोलिंग वाइज, क्या स्थिति देख पा रहे हैं आप?
देखिए, लोकतंत्र के जो महापर्व में हमारे मतदाता भाई बहनों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है और सर्वाधिक मतदान, मैं ये कहूँगा अभी तक के चुनाव में सर्वाधिक मतदान विधानसभा में हुआ है। तो निश्चित रूप से मैं ऐसा मानता हूँ, सरकार की लोक कल्याणकारी योजना और सरकार के कामों से जनता ने प्रसन्न होकर मतदान में अधिक भाग लेकर अपने मत का प्रयोग किया है। मुझे पूर्ण विश्वास है कि ये भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान सर्वाधिक हुआ है, ऐसा मैं कह सकता हूँ और निश्चित रूप से हमें विश्वास है जनता के ऊपर।
कांग्रेस के लोग स्ट्रांग रूम के बाहर जाके बैठ गए हैं, वो कह रहे हैं कि बीजेपी जीतने के लिए कोई भी हथकंडा अपना सकती है।
कांग्रेस को पता है कि जब सर्वाधिक मतदान होता है, आंकड़े ही बता रहे हैं मीडिया सब, तो उन्हें पता है उनकी हार तय है, इसलिए बहानेबाजी बताएंगे, करते रहे, उनका काम है।
ये भारत सिंह कुशवाहा जी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि जनता का आशीर्वाद उन्हें लगातार मिलता रहा और इस बार भी जनता का आशीर्वाद मिलेगा तो जनता के भले के लिए वो लगातार काम करेंगे। कैमरामैन खिलान सिंह के साथ शैलेंद्र सिंह, News18 ग्वालियर।
तो मतदान खत्म होने के बाद जहां प्रत्याशी फुर्सत के पल बिता रहे हैं, तो वहीं ग्वालियर विधानसभा सीट से भाजपा के उम्मीदवार ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर अपना इलाज करवा रहे हैं। News18 से खास बातचीत में ऊर्जा मंत्री ने मतदान फीसद बढ़ने को अच्छा संकेत बताया है। दावा भी किया है कि एक बार फिर से भाजपा की सरकार बनने वाली है।
मध्य प्रदेश की सबसे प्रतिष्ठित सीटों में शुमार ग्वालियर विधानसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर लगातार दो महीने से ज्यादा वक्त से वो चुनावी भागदौड़ में लगे हुए थे। इस दौरान उनकी थोड़ी तबीयत भी नासाज हुई, लेकिन आज जरूर उनको फुर्सत के पल मिले हैं और इस वक्त वो अपने ही घर इलाज भी करवा रहे हैं, आराम भी कर रहे हैं। प्रद्युम्न जी, लगातार भागदौड़ और बड़ी मेहनत करनी पड़ी आपको।
पहले तो मैं ग्वालियर की जनता और पार्टी के देवतुल्य कार्यकर्ताओं को प्रणाम करता हूं, जिन्होंने इस सेवक के हॉस्पिटलाइज होने के बावजूद भी पूरी तन्मयता के साथ ग्वालियर में चुनाव लड़ा और ग्वालियर में ऐतिहासिक मतदान हुआ है। छियासठ साल बाद इतना मतदान हुआ है, उसको प्रणाम करता हूं। और सेवा और विकास और ग्वालियर की जनता 2020 से बेहतर चुनाव जीत रही है।
भाई साहब, इस बार मतदान भी प्रतिशत बढ़ा है, लगभग दो परसेंट से ज्यादा मतदान बढ़ा है आपके इलाके में। मध्य प्रदेश में भी मतदान का प्रतिशत बढ़ा है। क्या तस्वीर लगती है आपकी खुद की विधानसभा में और पूरे मध्य प्रदेश में?
कमल खिल रहा है, भारतीय जनता पार्टी आ रही है। सेवा और विकास और लाडली बहना फिर मध्य प्रदेश में कमल का परचम फहराने वाला है।
जैसे कमलनाथ ने भी ये कहा है कि 135-40 से ज़्यादा सीटें आएगी, कांग्रेस भी दावा कर रही है, तो इन दावों में कितना क्या लगता है आपको?
पहले डेढ़ सौ पार का दावा कर रहे थे, अब एक सौ पैंतीस चालीस आ गए। दो दिन बाद एक सौ पंद्रह पे आ जाएंगे और फिर चुनाव आते आते तक सौ पे आ जाएंगे।
तो प्रद्युमन सिंह तोमर आज फुर्सत के पलों में अपने घर है, इलाज भी करवा रहे हैं, फुर्सत भी है और साफ तौर पर कहना है कि न सिर्फ उनकी सीट पर भारतीय जनता पार्टी जीतेगी बल्कि मध्य प्रदेश में एक बार फिर से कमल खिलेगा। महिलाओं का जो वोटिंग परसेंटेज बढ़ा है उसको वो लाडली बहना योजना का इफेक्ट मानते हैं। अब देखना यही है कि तीन तारीख को किस तरह के परिणाम आते हैं, क्या वाकई में प्रद्युम्न सिंह तोमर के चेहरे पर खुशियां लौटती है, मध्य प्रदेश में भाजपा की सरकार बनती है या फिर नतीजे किस तरह के होते हैं, ये तीन दिसंबर तक के लिए इंतजार करना होगा। कैमरा पर्सन दीपक के साथ सुशील कौशिक, News18 ग्वालियर।
और अब बात करेंगे इंदौर की, जहां मतदान खत्म होने के बाद राऊ विधानसभा से प्रत्याशी जीतू पटवारी फिटनेस पर ध्यान देने लगे हैं। आपको बताएं कि प्रचार के दौरान कभी साइकिल चलाते हुए नजर आए थे, आपको कहीं जिम में कसरत करते दिखे थे और अब उन्हें प्रचार और मतदान की भागदौड़ से राहत मिल गई है, तो वो अपनी फिटनेस पर ध्यान देने लगे हैं।
वापस से वही उनका अंदाज
तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं, देखिए किस प्रकार से जीतू पटवारी, जिन्हें आप लगातार ताबड़तोड़ हमले करते हुए बीजेपी पर देखते हैं, जो लगातार प्रचार के दौरान भी दम भर रहे थे, वो अब फुर्सत के पल बिताते हुए फिटनेस पर ध्यान दे रहे हैं। आने वाले समय के लिए तो तमाम दावे उनकी तरफ से हुए भी, लेकिन उस समय के लिए तैयार भी रहना है।
है वापस से नेताजी मतलब वोटिंग के बाद में वापस से वही उनका अंदाज।
उसका ये नतीजा कि ना सिर्फ जिमिंग करते हुए बल्कि साइकिलिंग करते हुए जीतू पटवारी इंदौर की सड़कों पर नजर आने लगे। और भोपाल के हुजूर विधानसभा में चुनाव की जंग लड़ने के बाद विधायक रामेश्वर शर्मा रिलैक्स मोड में नजर आए। इसके साथ ही उन्होंने ये दावा भी किया है कि सभी सीट बीजेपी के खाते में ही जा रही हैं। क्या कुछ कहा है, सीधे आपको सुनाएंगे।
भोपाल में चुनाव हो चुका है और बीजेपी के एक बड़े हिंदूवादी चेहरे रामेश्वर शर्मा विधायक हैं जो कि हमारे साथ है। सर, चुनाव हो गया और अभी तो आप हमें पकड़ में ही नहीं आ रहे थे, बड़ी ढूंढना पड़ता था, लेकिन आज आप रिलैक्स के मूड में दिखाई दे रहे हैं।
हाँ, अब चुनाव हो गया, आनंद है, कार्यकर्ताओं से मिल रहे हैं, शुभकामनाएं ले रहे हैं, बधाई ले रहे हैं। और पहले हमको जो कार्यक्रम और कैलेंडर जो बनता था उसके हिसाब से चलना पड़ता था। सुबह आठ साढ़े आठ बजे निकलना पड़ता था। जहाँ जहाँ लोगों के कार्यक्रम दिए थे, जहाँ जनता जनार्दन आशीर्वाद देने के लिए खड़ी थी, आतुर थी, वहाँ अगर हम लेट पहुंचे तो अच्छा नहीं लगता था। इसलिए हमारी कोशिश होती थी कि जो समय दिया उस समय पर उनके बीच में हाजिर हो जाएं और उनसे आशीर्वाद ले लें।
जनता के बीच आप आशीर्वाद लेने गए और असर भी दिख रहा है कि सत्तर प्रतिशत वोटिंग हो गई।
जी, बहुत बहुत जितना स्नेह आशीर्वाद जनता ने मुझे दिया, सत्तर नहीं सर, ये नब्बे परसेंट होती इसमें कहीं ना कहीं निर्वाचन आयोग की चूक है और मैंने फर्स्ट उसमें ही साढ़े सात बजे निर्वाचन आयोग को कंप्लेंट कर दी थी। मैंने कहा था कि आपको 1500, 1200 से 1000 से ऊपर के जितने भी मतदान केंद्र हैं, यहाँ डबल मशीन आपको लगाना चाहिए था, क्योंकि एक मशीन पे वोट डालने में कहीं एक मिनट लग रहा था, कहीं दो मिनट लग रहा था, पंद्रह सेकंड तो हर वोट पे लग ही रहा था। उस हिसाब से जो साढ़े हमारे यहाँ तो साढ़े छह बजे मतदाताओं की लाइन लग गई थी। जिंदगी में पहली बार मैंने इस तरह मतदाताओं में उत्साह और आनंद देखा है। मैं हृदय से धन्यवाद और गदगद हूं कि जो उनने प्यार मुझे बेटे और भाई के नाते दिया है, हे परमात्मा उनका स्नेह और आशीर्वाद कभी छूटे नहीं, कभी मुझसे टूटे नहीं, कभी वो मुझसे रूठे नहीं। मैं उनके हर काम में सम्मिलित हूं, मैं उनकी हर तरह से सेवा और मदद कर सकूं, ये मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं। अपार स्नेह, नहीं तो हम नब्बे परसेंट मतदान कराते।
नरोत्तम मिश्रा का बयान आया था कि जो भी दूसरी पार्टी को वोट देगा वो पाकिस्तान को वोट देगा। दिग्विजय सिंह ने कल बड़ी आपत्ति जताई और निर्वाचन आयोग को भी कहा है कि नरोत्तम मिश्रा पर कड़ी कार्रवाई होना चाहिए।
दिग्विजय सिंह जी को पर ही पहले कड़ी कार्रवाई कर दो। नरोत्तम जी ने हो सकता है दिग्विजय सिंह जी के संबंध में ही कहा हो, क्योंकि दिग्विजय सिंह जी ने पाकिस्तान के जो आतंकवादी थे उनको, आतंकवादियों को जो जीके के संबोधन किया था, तो इसलिए हो सकता है कि नरोत्तम जी के ध्यान में वो बात रही हो कि कांग्रेस यानी क्या, कांग्रेस के जो नेता हैं श्रीमान राहुल गांधी, वो भारत की बुराई चाइना में जाके करते हैं, वो अच्छा है। कांग्रेस के नेता श्रीमान राहुल गांधी पाकिस्तान से बातचीत करते हैं और हिंदुस्तान के नेताओं से बात करना नहीं। भारत के प्रधानमंत्री चाहे किसी भी समय का कोई प्रधानमंत्री हो, चाहे श्रीमती इंदिरा गांधी हो, चाहे नेहरू जी हो, चाहे लाल बहादुर शास्त्री जी हो, चाहे राजीव गांधी जी हो, चाहे मनमोहन जी हो, चाहे नरसिम्हा राव जी हो, जो भी भारत का प्रधानमंत्री रहा है, विदेश में भारतीय जनता पार्टी के जितने नेता श्रीमान अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी जी से लेकर नरेंद्र मोदी जी तक का जो श्रृंखला है, कोई भी नेता हमारा गया, हमने विदेश में भारत के प्रधानमंत्री की भारत की बुराई किसी भी कीमत पर स्वीकार नहीं की और न की, क्योंकि भारत का प्रधानमंत्री वो भारत का निर्वाचन हमारे लोकतंत्र के मंदिर का मुखिया है, हम उसकी बुराई नहीं करेंगे। तो ये जो मानसिकता है कि आप विदेशी क्या वोट देने आएंगे, तुम जिनमें जाके भारत के प्रधानमंत्री की बुराई कर रहे हो, और ये जो मानसिकता है, इस मानसिकता की खिलाफत है, और इसलिए कार्रवाई तो दिग्विजय सिंह जी पर भी होना चाहिए, क्योंकि वो पाकिस्तानियों से चैट करते हैं, ट्विटर उस पर पकड़े जाते हैं, <coughs> आतंकवादियों को जी कहते हैं, और वो जाकिर नाइक टाइप का कोई आदमी है, उससे उनकी दोस्ती, उसे वो अपना गुरु मानते हैं।
देखिए, ये विधायक रामेश्वर शर्मा जिन्होंने कहा कि दिग्विजय सिंह के ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए, वो पाकिस्तानियों से चैट करते हैं। कैमरामैन मोहसिन के साथ शैलेंद्र चौहान, News18 भोपाल।
तो कांग्रेस पर कड़ा प्रहार करते हुए रामेश्वर शर्मा आपको नजर आए। फुर्सत के दिन बिता रहे हैं, राहत लेकिन ज्यादा लंबी नहीं है, तीन दिसंबर तक का दिन है। तीन दिसंबर को जैसी पेटियां खुलती हैं नतीजे सामने होंगे। तब तक के लिए फुर्सत है, तब तक के लिए आप भी बने रहिए News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के साथ। खबरें लगातार जारी हैं।